अपने 45 वे जनमदिवस को गोंदिया की विधायक विनोद अगरवाल ने हर बार कि तरह इस बार भी दूसरों को खुसी देकर उनके साथ उत्साह के साथ मना जनता के आमदार के रूप में ख्याती अरजित कर चुके विधायक विनो दगरवाल को सिर्फ नाम के लिए जनता कामदार नहीं का चाता उनके कारिये जनता जनारदन के लिए समर्पीत होने से उन्हें यह उपादी प्राप्थ हुई है चार जून को विधायक विनो दगरवाल ने अपना 55 जनमदीन शहर के पोवार सांस्कुल्टिक भवन में उत्साप के साथ मनाया खास बात यह रही कि आज देश के लोगसवाचनाओ के नतीजों का दिन रहने के बावचुन इसका कुछ भी असर जनमदीन पर नहीं पड़ा पोवार समाज के विशाल हॉल में जनमदीन में बधाई देने वालों की इतनी बड़ी संख्या आश तक कभी नहीं देखी गई जनमदीन पर विधायक विनो दगरवाल ने 103 दिव्यांग जनों को बैटरी चलित इरिच्छा देकर उन्हें गले लगाया पर इसेकड़ों बिना हाथ पैर वालों दिव्यांग जनों को कुत्रिम हाथ पैर लगवा कर उनके जीवन में नई खुशी देने का कारी किया जनता के विधायक इस खुशी पर इज्रार करते हुए कहा मेरे लिए आज का दिन सबसे उत्साइद दिन है आज दिव्यांग जनों को बैटरी चलित रिक्षा और कुत्यम हाथ पैर मिलने से जो खुशी उनमें दिखाई दे रही है वर खुशी मुझ में उर्जा का स्त्रोत उत्पनक कर रही है दिव्यांगों की मदद इश्वर ये कारिया है और ये कारिया में जीवन भर करता रहूँगा जनता के विधायक जनमदीन पर हिरवल बहुत दीशिय स्वंता ताक्ति फाउंडेशन में विनोद अगरवाल मित्र परिवार के सेयुक्त तत्वा अधान में ग्यारा सो पौदे नागरी पोको की तरिक कर विधायक विनोद अगरवाल को जनमदीन की बदाई दीगे जनमदीन पर गोंदिया विदानसवा सेथ जिले भर से हजारों के चहाने वाले पोवार सांस्कुतिक भवन पहुचकर विधायक विनोद अगरवाल को जनमदीन की बदाई दी और उनके उज्वल भविश्य दिरगायों व बैतर स्वास्तिक का शुपा शिर्वात दिया है BCN News के लिए कोंदिया से अब शिर्व भटनागर